Students this is part two तो क्वेश्चंस करते हैं एक्सरसाइज के कुछ। जैसे फ़र्स्ट क्वेश्चन है compare the fractions compare means हमने बताना है भी कौन सी फ्रैक्शन बड़ी है, कौन सी फ्रैक्शन छोटी है। लेकिन यहाँ पे हम ऐसे नहीं बता सकते कौन सी बड़ी है, कौन सी छोटी है। उतनी देर नहीं बता सकते जितनी देर इनका डिनोमिनेटर सेम ना हो जाए। ठीक है, यहाँ से नहीं देखना अभी सेवन बड़ा है तो ये बड़ा हो गया। नहीं, नीचे डिनोमिनेटर भी है। तो क्वेश्चन को देखने के लिए कैसे करते हैं? पहले उनके डिनोमिनेटर को सेम करते हैं। डिनोमिनेटर को सेम कैसे करना है? इनका एलसीएम लेके। जैसे एट और ट्वेल्व का एलसीएम कितना होता है? ये टू के टेबल पे जाएगा, टू फोर ज़ा एट, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू के, फिर टू, ऐसे एलसीएम लेना आपको आता है। तो एलसीएम कितना आ गया? ट्वेंटी फोर। अब हमने दोनों के डिनोमिनेटर में ट्वेंटी फोर बनाना है। जैसे फाइव बाय एट है, किससे मल्टीप्लाई करें कि ट्वेंटी फोर बन जाए? एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। तो थ्री से मल्टीप्लाई भी करना है, डिवाइड भी करना है, तो कितना बन गया? फिफ्टीन बाय ट्वेंटी फोर। अब सेवन बाय ट्वेल्व, यहाँ पे भी हमने क्या बनाना है? ट्वेंटी फोर। तो किससे मल्टीप्लाई करें? टू से मल्टीप्लाई, टू से डिवाइड। ये कितना बन गया? फोर्टीन बाय ट्वेंटी फोर। अब देखो, फिफ एक है हमारे पास फिफ्टीन बाय ट्वेंटी फोर, एक है हमारे पास फोर्टीन बाय ट्वेंटी फोर। अब दोनों के नीचे सेम है, तो ऊपर वाला देखो अब कौन सा बड़ा है, फिफ्टीन, तो ये क्या आ गया बड़ा, तो that means five by eight is greater than seven by twelve. ये फाइव बाई एट की वैल्यू थी और ये सेवन बाई ट्वेल्व की थी, तो देखने से तो ये बड़ा लग रहा था, तो बड़ा कौन सा आ गया? Five by eight. अब क्या है, फाइंड द सम ऑफ. अब इसको सम कैसे फाइंड करते हैं, मतलब प्लस कैसे फाइंड करते हैं? किसी भी चीज़ को ऐड या सब्ट्रैक्ट, फ्रैक्शन को ऐड या सब्ट्रैक्ट उतनी देर नहीं कर सकते जितनी देर उसका डिनोमिनेटर सेम ना हो। यहाँ पे ट्वेल्व है, सिक्सटीन है, ट्वेंटी फोर है, तो इसका क्या करेंगे हम, डिनोमिनेटर सेम बनाएंगे। कैसे बनाते हैं? एलसीएम लेके। ट्वेल्व, सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर का एलसीएम क्या होता है राजे? देखो, सबसे पहले छोटे टेबल पे हमने चेक करना होता है, जो जो छोटे टेबल पे जाता है वो लिख देते हैं, जो नहीं जाता है वैसे लिख देंगे। जैसे यहाँ पे टू, थ्री नहीं जाता तो वो एज इट इज़ लिख दिया, ठीक है। तो ये इसका एलसीएम कितना आ गया? टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, थ्री ज़ा फोर्टी एट। तो एलसीएम कितना आ गया? Forty eight. तो सभी के डिनोमिनेटर में हम क्या बना लेंगे? फोर्टी एट। कैसे बनाएंगे? देखो, आप इस तरीका नहीं लगाओगे, अब नया तरीका सीखोगे, ये वाला वैसे भी कर सकते हो। फोर्टी एट आ गया एलसीएम। अब चेक करो, ट्वेल्व के टेबल में फोर्टी एट कितने नंबर पे आता है? फोर नंबर पे।
तो ये सेवन क्या हो जाएगा? साथ में मल्टीप्लाई। उसके बाद प्लस का साइन, सिक्सटीन के टेबल में फोर्टी एट कितने नंबर पे आता है? थ्री नंबर पे, तो साथ में हो जाएगा eleven multiply. Plus twenty four के टेबल में फोर्टी एट कितने नंबर पे आता है? टू नंबर पे, साथ में नाइन हो जाएगा मल्टीप्लाई। तो करो कितना आ गया? Twenty eight plus thirty three plus eighteen by forty eight. ये हमने क्या कर दिया? मल्टीप्लाई। तो अब इसको सिंपली ऐड कर दो, ट्वेंटी एट, थर्टी थ्री और एटीन। जब इन तीनों को ऐड करोगे आंसर आएगा seventy nine by forty eight. अब आप फर्स्ट एक्सरसाइज ट्राई कर सकते हो और अपनी फेयर नोटबुक पे ट्राई करना, ठीक है। और इसको आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो, सभी के नीचे डिनोमिनेटर सेम बना लो फिर प्लस करो। लेकिन अब आप बड़े हो गए हो, हायर क्लासेस में हम ऐसे ही करते हैं सीधा, ठीक है। तो ट्राई करो यही सीखने की। Thank you.